लो लोस्तों कैसे आप- लोग आज मैं आपको दिखाना वाला ही है जोती मीदा हुग कैसे आपकाई कंहि lain हे चुटी मस्ति बहुत ही करते है दिया अपको का planning मिले होगाय नहीं कहरा लो कैसे तो साफ कैसे करते हैं वो दिखाने वाला हूँ यहां पर देगे यह इस फिश को नंदन फिश बोलते हैं यहां सबसे पहले हम इसको साफ कर लेंगे उसके बाद में मैं आपको उसकी कम्टीली रेसीपी भी दिखाऊंगा तो चोटी मचली जो होती है बहुती टेस्टी होती है और यह जो खासकर मचली है इसका टेस्ट बहुत अच्छा होता है इसको आप पहले से इस तरह किसे इसके उपर जो स्केल्स होते हैं वो हम निकाल लेंगे नाइफ से और उसके बाद इसके फिंस निकाल लेंगे दोनों सा साफ करने का और फिश की रेसीपी भी बताने वाला हूं तो यहां पर देखें हमने दोनों फिंस से कट कर लिये हैं इसकी हम जो टेल है यानिकी दूम है वह भी हम कट करें ड ant में दिखांग वह आपको इसके पहले हमने इसकी फिंस निकालने के बाद इसको उपर से क्रॉस कट करना है जो अबने जो इसका हैड होता है वो भी हम निकालेंगे यहां पर देखें इस तरके से इसा कट हम मारेंगे इसको यहां पर कट करने के बाद वो फेक देंगे और यह जो हो गई कि तयार हो रही है हमारी मशली यहां पर देखें इस तरके से कि हमने इसके फिन निकाल लिए पहले और यहां पर इसके आंदर जादा कुछ रहता निया निकालने जैसा तो फिर भी हम इस तरह के से इसको जो भी है रहता है वो निकाल लेंगे एक नाइफ के मदद से तो यह मैं इसको कट और करने का तरीका आपको बता हुआ एंड में हम यहां पर इसकी जो दूम है यह कट कर लेंगे इस तरीके से ऐसे हम इसको कट कर लेंगे तो यह हमारी फिश कंप्रीट लिए और हम इसको पतिले में डालने लगेंगे और यहां पर आप आता है इसकी सफाय करने की तरीका तो हमने इसको सभी मशलियों को हमने कट कर लिया है और इस तरीके से साफ कर लिया और इसको आगे साफ करने के लिए हम नमक डालेंगे इसमें और इसको थोड़ा रगड के इसको दुहेंगे ताकि इसमें जो फिर से भी अ जो मोई भुष ही आसान यह है इस तरीकई से और दो थोड़ा हाथ से साफ कर लें ऋर्य पानी फिएकिंगे और आइसे ही करके हम तिर्फ से चार बार और इसको कर लेंगे तो यह हम ऐसे फिंड़ कलेक्ट करते जाएँगे क कता Straw Cand venir करें इस ही तरूरोफ करेंगे उसके यह फाइनली हमारी फिश तयार हो चुकिए साफ और क्लीन हो चुकिए इसको में एक बूल में ट्रांसफर कर लेंगे और आप मैं आपको बताऊगा इसके आगे की इंग्रिडेंट्स क्या-क्या लगते हैं इस फ्राइए की रेसीपी में दोसरे बहुत टेस्टी फिश होती है इसको नंदन फिश भी बोलते हैं और चोटी फिशın कोई पी श्यृटी फिश हो इसी तरह किसे साफ कर सकते हैं हमने एक पैन गरम कर लिया है और रहें पर दालेंगे 13 स्पून तेल हें इसको जलो फ्राइए और को गलम होने के लिए अच्शी तरह कैसरे रख देंगे तब- तो आप नीम्बू का रज भी इसमें दाल सकते हैं और यहाँ पर एक स्पून हल्दी लगी है और ठीक उसी तरह किसे एक टेबल स्पून हमने लाल मिर्च पॉड़र दाले यानिके रेड चिली पॉड़र दाला है आज हम बनाने वाले हैं फिश फ्राइ चोटी फिश होती है उसको साफ करने का तरीका मैंने आपको बता दिया तो अब हम इसको आगे की जो रेसिपी की त्यारी कर रहे है इसको हम अब मिक्स करेंगे अच्छी तरह से ताकि हर एक मसाला जोए फिश को लग जाए और यहाँ प से मिक्स कर लेंगे ताकि हर एक मचली में हर एक जो मसाला हमने एड किया है वह सभी चीज इसको लग जाए यहाँ पर देखें स्पूल से थोड़ा हम इसको कर सकते हैं तो यह हो चुकि रेड़ी अब हम इसको फिश को एड करेंगे हमारे पैन में क्योंकि पैन हमारा बहुत पूरी होगी इसको ऐड करने के बाद हम उसको आची तरह कैसे फैला लेंगे पैन में फैल सो हमें नीचे कमेंट में जरू बतायाँ गे आपको कैसी लेगी यह वीडियो रेसिपी यहाँ पर देखें एक बार उन फैले के बाद इसको हम धकर मेडियम फ्लेम पे दो मिनिट पका लेंगे शुरू के दो मिनिट है यह उसके बाद में आपको आगे का प्रोसेस भी दिखाऊंगा तो हम इसको धखकर दो मिनिट मीडियम फ्लेम पे पका लेंगे दोस्तों यह जो फिच होती है जैसे मैं आपको बता चुका हूं इसको नंदन बोलते हैं आप हमें ज़रू कमेंट्स में अगर आपको यह फिची कौनसी रेसिपी आप बनाते हैं तो जरू कमेंट कीजिएगा मुझे आपको पसंद आगी है तो जरूर लाइक और आपने फैमिली फैंड्स के सच शैर जरू कीजिएगा यहां पर इस तरह किसा हम उसको हलकी से स्पूल से हम इससे भी इसको हुआ कर सकते हैं ताकि हम घुमाने सी अच्छा हम इसको तो के चंचे निजन लिए तो इसलिए मैं स्यूंग्टर आपको पलता लें इसको एक बार पलताने के बाद हम इसको धक कर फाइनली और दो मिनित वीडियो माच पर पका लेंगे तो यह कंप्लीटल पक जाएगी टोटल इसको टाइम पांच मिट लगते हैं पकने के लिए तो और और हमारी जो फिश है वो बिलकुल हो जाएगी तो बहुत ही टेस्टी इसको इस तरह के से फराइज जरूर कीजिएगा और साफ भी आसानी से आप कर सकते हैं जैसे मैंने आपको शुरू में बताया तो मुझे यक्की निया आपको जरूर पसंद आएगा जो वीडियो है तो इसको लाइक जरूर करें और अपने फैमिली फैन के साथ शेयर करें और बन कर देंगे एक बार होने के बाद इसको अब हम निकालेंगे प्लेट में सर्फ करने के लिए तो जरूर ट्राइ किजिएगा इस फिश की रैसिपी को चोटी फिश है मैंने पहले जो वीडियो दाला है उसमें मैंने बड़ी फिश कैसे साफ करते हैं वह दिखाया था तो वह भी जरूर चकाउट कीजिएगा उपर देखिए उसका लिंक है तो यह हमारी नंदन फिश चोटी सी फिश को कैसे फ्राय करते हैं साफ करके आज मैंने आपको दिखाया है तो जरूर देखिएगा हमारे बागी रेसिपी चकाउट कीजिए तो फिर मिनते हैं एक नही रेसिपी के साथ लाइक और शेयर जरूर कीजिएगा और सबस्क्राइब करके बेल अकन पर टैप करना ना भूले तब तक के लिए खुदा आफिस